नमस्कार शुप्रभात मेरी प्यारे बच्चों कैसे हो आफ सब भी आफ सब भी अच्छे हो ना तो आज आप यह देख रहे हो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं आज हम छोटा से लेकर के आहा तक की अक्छिरों को पहले रिवाइस करेंगे फिर उसकी बाद मैंम आपको ठीक है तो यह कौन है छोटा से अनार छोटा से अनार मेरे साथ में बोलो अ से अनार अ से अनार यह कौन है यह है बडा से आम यह है छोटी से इमली कौन है छोटी से इमली यह कौन है यह है बड़ी से एक बड़ी से एक और ये है छोटाओ से उल्लू और ये है बड़ाओ से उन्ट और ये है दिशे दिशी और ये है ए से एड़ी ये कौन है ये तो है आय से एनक ये से एड़ी और ये है ओ से ओस सल्डियों के टाइम में ओस पड़ती है ना औ से ओस औ से ओस और ये है आओ से औरत और ये है अंग से अंगूर ये अंग से अंगूर और आहा माने कुछ नहीं अभी हम का कबूतर की लाइन को देखेंगे ठीक है ये है का से कबूतर का से कबूतर और ये कौन है ये है खासे खरगोस खासे खरगोस क से कबूतर खासे खरगोस और ये है गासे घड़ी और ये है अंगा माने कुछ नहीं करसे कबूतर खासे खरगोस गासे गंला और अघासे घड़ी तो अब ही हम का कबूतर को बनाना सीखेंगे ठीक है कबूतर को कैसे बनाते है का से कबूतर कैसे लिखते है तो इसके लिए पहले आपको एक sleeping line बनानी है फिर standing line ये तो बन गया tea tea for tomato बन गया नहीं अभी इसमें क्या करना है आपको इस type से curve बनाना है ये कौन सा curve बन गया ये है right open curve and अभी ये downward open curve ये बन गया का से कब उतर क्या बनाना है sleeping line बनानी है और ये standing line ये tea बन गया नहीं tea for tiger फिर इसमें आपको क्या करना है ये right open curve बनाना है और फिर downward open curve ये है ना ये देखो downward open curve तो ये बन गया का से कबूतर कैसे sleeping line फिर one standing line फिर क्या करना है फिर ये curve बनाना है फिर ये downward open curve ये बन गया का से कबूतर का से कबूतर sleeping line standing line फिर right open curve और फिर downward open curve ये बन गया का से कबूतर sleeping line standing line फिर right open curve ये downward open curve ये बन गया का से कबूतर sleeping line standing line and ये है right open curve ये ये downward open curve ये बन गया का से कबूतर का से कबूतर का से कबूतर ये कौन है ये तो है का से कबूतर ये देखो ये है का से कबूतर बोलो मेरे साथ का से कबूतर तो आज हमने कौन साक्षर बनाना सीखा कासे कपूतर एंड आपको अपनी नोट बुक में बनाना है ओके एंड इसी तरह से पहले आपको T बनाना है फिर उसमें राइट ओपन कर्व और ये फिर डाउनवर्ड ओपन कर्व तो ये बन जाएगा कासे कपूतर तो आप भी एसी तरह से बनाओगे न एंड फिर मैं को अच्छी सुन्दर सुन्दर राइटिंग में लिखके सेंड करना ठीक है